हेलो एबरिवन वेलकम टू एजुकेशन इज मैं फीचर तो बच्चो आज हम क्लास टू चैप्टर टू काउंटिंग इन ग्रॉप्स ये पार्ट टू है पेज नमबर फोर्टीन टू सेवेंटीन और एक्सप्रांशन हिंदी में कंप्लीट कोश्चन एंस्वर है एंसे आटी दा बिग कैरेट यह एक श्टोरी है एक बड़े गाजर के बारे में यह श्टोरी है चलिए स्टार्ट करते हैं देखते क्या है इसमें I an old man planted a carrot seed एक बुढा आदमी गाजर के बीच से पौधा उगाया ठीक है एक पौधा उगाया यह पिक्चर में भी आप देख सकते हैं यह दादा जी है बुढे यह old man इन्होंने एक गाजर के बीच से पौधा उगा रहे है ठीक है इसके बाद the carrot grew big and sweet वह गाजर जब बुन्यों गादिया तो वह गाजर मीठा और बड़ा हुआ ठीके बड़ा हुआ it grew very very big वह बहुत बढ़ा हो गया ठीके वह मिठी में वह गाजर बहुत बढ़ा हो गया he tried to pull out the carrot but did not come out तो उसने दादा जी ने उस जब वह बढ़ा हो गया तो दादा जी ने सोचा इसको हम मिठी से बहार निकालते हैं pull out carrot को वह try करने लेगे कि हम इसको बहार निकालते हैं मिठी से बहार it did not come out लेकिन वह बहार नहीं आ सका he quietly called his wife फिर उसने अपने दादा जी ने जो बुढ़ा आदमी था उसने अपने वाइफ को बुलाया ठीके वाइफ यानि पत्नी को बुलाया the old man pulled the carrot leaf and the old man pulled him वो बुढ़ा आदमी ने पत्ती को पकड़ा और बुढ़े आदमी को उसने अवरत ने पकड़ा ठीके देखे फिक्चर में देख सकते हैं ये दादा जी जो बुढ़े old man है वो जो पत्तियों पत्तियों को पकड़के खीच रहे उपर और फिर इनको दादी जी खीच रहे है उनकी वाइप नीचे आपको दिखा सकते हैं या नीचे भी देख सकते हैं नीचे ये old man है ये old man है और इनकी वाइप है इनको दादा जी को ओल्ड मैन को पकड़के खीच रहे हैं लेकिन इसके बाद लेकिन फिर भी वह गाजर मिट्टी से बाहर नहीं निकला नहीं कितनों भी खीचते रहे ट्राइ करते रहे लेकिन नहीं निकला इसके बाद जो बुढ़ा आदमी और वो बुढ़ी अवरत और ये पोती जो थी उनकी वह तीनों लोग मिल के फिर उस ट्राइड बर्ट कूड नाट बर्ट फूल द करेट आउट तीनों लोग ने फिर ट्राइ किया उसको मिट्टी से बाहर निकाने कले गाजर को इस पिक्चर में भी आप देख सकते हैं इसमें ओल्ड मैन और ओल्ड ओमैन और ये डाटर ग्रेंड डाटर उसकी पोत्री उस वह भी तीनों लोग ट्राइ कर रहे हैं लेकिन ये इतना बड़ा गाजर हो गया है कि वो नहीं निकल सका फिर आगे क्या होता है देखते हैं दा ग्रेंड डाटर काल्ड दाग इसके बाद क्या हुआ जो पोती थी उसकी ग्रेंड डाटर पोती थी वो फिर डाग को बुलाई वो गई अपने घर में डाग को बुलाई दाग The old man, his wife and granddaughter and the dog could not pulled the carrot out इसके बाद Old man, बुढ़ा आदमी और उसकी wife और उसकी पोती जो थी पोत्री ओ ग्रेंट डाटर और डाग यह तीनों मिलकर carrot को बाहर निकाले थे इसके बाद देन तब क्या होता है The dog called the cat इसके बाद जो डाग था वो cat को बुलाने गया ठीके? यहाँ पिक्चर में नीचे आपको दीख रहा होगा The dog called the cat तो यह डाग जो है यह गया cat को बुलाने यह डाग जो है cat को भी बुला लाया Everyone pulled and the cat held on the dog's tail The carrot did not move लेकिन प्रतेग लोग खीचा लेकिन वो उसकी डाग's tail और डाग की पूँच पकड़के वो बिली भी उसका हेल्प कर रहे थी ठीक है? उसको पूल खीच रहे थी The carrot did not move लेकिन कोई move नहीं हुआ ठीक है? वो गाजर नहीं हिला डोला तक नहीं The cat called the mouse इसके बाद जो बिली थी वो माउस को बुलाई बिली मुचूहा को बुलाई They all pulled hard together and the carrot come out jambo अब सभी लोग ने मिल कर उसको एक साथ उसको पूल किया इसके बाद वो फाइनली बाहर आ गया और सब लोग ने They all fell down अब वो यह सभी लोग गीर गए ठीक है? जैसे ही वो लोग गाजर को जैसे ही गाजर बाहर आया उसके गाजर के साथ साथ सब लोग फेल डाउ नीचे गीर गए सभी लोग इस पिक्चर में देख सकते है सभी लोग नीचे गिर गए I am strongest कौन बोला strongest? यह चुआ सबसे लास्ट में चुआ आया माउस यह बोलता अपने को I am strongest सबसे यह मजबूत है बोला They were so excited वे सभी लोग excited थे So they all went to the kitchen to make गाजर का हलवा and add it up और इस लिए वे सभी लोग गए कीचन में और इसका गाजर का हलवा बनाए और खाए सब लोग ठीक है? यह next page है page number 16 Look at the picture and write इस picture में आपको देखना है यह picture दिया गया है इस picture को आपको देखना है और इसमें जो कुस question है उसको पूछ रहा है उसको अम लोगो solve करना है चलिए तो start करते हैं Look at how many are pulling the carrot out कितने लोग कितने लोग कारेट को बाहर निकालने में help कर रहे थे तो count करते हैं दादा जी old man बुढ़ा आदमी one उनकी wife two उनकी पत्री three इसके बाद डोगी आया four number फिर cat cow cat आई five यह last में mouse आया six only सारे six लोग six लोग तो आप इसको लिख सकते हैं six are pulling the carrot out यहाँ पे आप six लिख सकते हैं six यह question question word छोड़के यहाँ पे six six are six are pulling the carrot out यह इसका answer हुआ और next question है who was the first one to pull it सबसे first में कौन कौन उसको उपर pull कर रहा था तो old man थे तो इसके यहाँ पे यह question word है इसको आप हटा के यहाँ पे आप old man लिख देंगे ठीक है यहाँ पे आप old man लिख देंगे old old man was the first one to pull it ठीक है यह question mark हट जागा इसको जब आप लिखेंगे तो the cat is in the line line में जो बिल्ली थी कौन सा उसका number था तो यह first number, second, third, fourth and fifth फीप्त नंबर पे फीप्त नंबर पे फीप्त नंबर पे लाइन में थी बिल्ली और next question क्या है who was the fourth who was the fourth one to pull the carrot जो fourth नंबर पे था वो कौन था गाजर की गाजर को जो पूल करने के लिए fourth नंबर पे चलिए देख लेते हैं fourth नंबर पे कौन है one, two, three, four, fourth नंबर पे डाग है picture में आप देख सकते हैं count भी कर लिजेगा तो यह डाग d, o, g, डाग how many were pulling the carrot before the cat come to the help तो कितने लोग खिचने में help कर रहे थे बिल्ली जो बिल्ली से पहले before the cat बिल्ली से पहले कितने लोग carrot को pull करने में, pulling करने में help कर रहे थे चलिए count कर लेते हैं उपर बिल्ली है fifth नंबर पे तो उसके पहले one बिल्ली है डाग one, यह पौत्री two और wife three and old man four फोर लो तो इसका एंसर क्या होगा four इसका four होगा एंसर make a cap on the third one in the line जो तीसरे नंबर पे है line में जो तीसरे नंबर पे है उनके उपर आपको एक क्या बना make a cap, एक काइब बनाना है तो देखते हैं थर्ड लाइन पे कौन है उनके लिए काइब बनाना है चलिए बना देते हैं छोटी सी काइब ऐसे आप ट्रेंगल सेप में काइब बना जी सकते हैं ठीक है ये काइब बन गया आपका ये काइब हो गया आप भी अच्छा से कर सकते हैं डेकुरेट आप भी ये ड्रॉ कर सकते हैं ये काइब का और next question है make a mouse mouse text for the six one in the line जो six line पर है उनके मुच्छे बनाने तो six line पर कौन है उनके मुच्छ बनानी है एक मुच्छ बनाना है तो last में तो mouse थे तो mouse की मुच्छे बनानी है तो मुच्छे बना देंगे इसे ठीक है इनकी mouse की मुच्छे बन गई और next क्या है page number 17 SEMA has made a design with different bindis जो SEMA है वो different different design बिंदी की different different design बनाई है ठीक है यह picture में भी आप देख सकते हैं यह देखे सारे picture में बनाई है और सब को count कर लिजेगा सब 10 का group है जितने भी group है सब 10 के group है और कितनी group है how many group तो count कर लिएते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8 तो 8 group है हर group में 10 बिंदी है total कितनी बिंदी हो गई 80 बिंदी question क्या पूछा है look at the group आप guess the total number आप बिंदी यह question भी देखे पूछ लिया तो total बिंदी अभी हम लोग कर लिया 80 बिंदी होगा 80 बिंदी ठीक है next question है draw more group to complete 100 बिंदी तो 100 100 बिंदी आपको कितने group बनाने होंगे कि 100 बिंदी हो गया इसके लिए हमें two group बनाने होंगी कितने की तो how many more बिंदी did you to draw कितने ड्रा करने पड़ेगी हमें 20 बिंदी ड्रा करेंगे तो यह पूरे complete हो जाएगी तो आपका complete हो गया तो बच्चो अच्छा लगा तो लाइक करना अगर चैनल पर पहली बार तो सबस्क्राइब करिएगा जैसे next वीडियो आपको मैं upload करती हूं डेली आपको just मैं upload करूंगी वैसे यह आपको मिलेगा तो अच्छा लगे तो लाइक करना और चैनल पर पहली बार तो सबस्क्राइब करिए थैंक्स पार वाचिंग